पंद्रह साल में कांग्रेस वालों ने इन बारह कॉलोनियों में चार सड़कें भी बनाई हो तो मेरे को बता देना। चार सड़कें भी बनाई हो। और हम एक साथ 333 गलियों का निर्माण करने जा रहे हैं। और आपको यह सुन के और बड़ा हैरत होगी, इस टाइम पूरी दिल्ली में, दिल्ली की सारी कच्ची कॉलोनियाँ मिला के दस हज़ार सड़कों का निर्माण एक साथ चालू चल रहा है पूरी दिल्ली के अंदर। दस हज़ार सड़कें बन रही हैं एक साथ, सारी कच्ची कॉलोनियों के अंदर। मुझे नहीं लगता इतने बड़े स्तर के ऊपर आज तक दिल्ली में कभी भी विकास हुआ है। एक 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 रिमोट कॉलोनियों में जा जाके हम सड़कें बनवा रहे हैं, उनकी नालियाँ बनवा रहे हैं, पानी की पाइपलाइन डाल रहे हैं, सीवर की पाइपलाइन डाल रहे हैं, स्ट्रीट लाइट्स लगवा रहे हैं। इतने बड़े स्तर के ऊपर आज तक कभी नहीं हुआ होगा। सत्तर साल के अंदर हमारे से पहले जितनी भाजपा कांग्रेस की सरकारें आई, उन्होंने अपने घर भरने के सिवा कोई काम नहीं किया। गलत तो नहीं कह रहा भाई साहब? उन्होंने अपना घर भरने के सिवा कोई काम नहीं किया। और दोनों ने पार्टियों के लोगों ने इतना कमा लिया कि अब उनकी सात पीढ़ियाँ घर बैठ के खाएँगी। आज दिल्ली के अंदर जितना काम चल रहा है, इसका सारा श्रेय मैं आप लोगों को देता हूँ, क्योंकि आज से चार साल पहले आप लोगों ने निर्णय लिया था कि अब BJP और कांग्रेस को हटा के एक ईमानदार पार्टी को वोट देना है, आम आदमी पार्टी को वोट देना है। आपके वोट की वजह से पिछली बार आपने वोट बड़े सोच समझ के दिया था, नहीं तो हर बार लोग एक बार कांग्रेस, एक बार BJP, एक बार कांग्रेस, एक बार BJP के चक्कर में पड़े रहते थे। पिछली बार आपने बड़े सोच समझ के वोट दिया और आप ये देखो कि आपका वोट क्या कमाल कर सकता है। आपने वोट सोच समझ के ईमानदार पार्टी को दिया, आज दिल्ली के सारे सरकारी स्कूलों का काया पलट हो रहा है। हो रहा है कि नहीं हो रहा है? हाथ खड़े करके बताना, सरकारी स्कूल अच्छे हो रहे हैं कि नहीं हो रहे? आपने सोच समझ के ईमानदार पार्टी को वोट दिया, आपने अपने वोट की कीमत समझी। आज पूरी दिल्ली के अंदर मोहल्ला क्लिनिक बन रहे हैं। दिल्ली के सारे अस्पतालों के अंदर सारी दवाइयाँ मुफ्त कर दी, सारे टेस्ट मुफ्त कर दिए, सारा इलाज मुफ्त कर दिया। भगवान ना करे आपके घर में कोई बीमार हो, लेकिन अगर कोई आपके घर में बीमार होता है, पैसे की चिंता मत करना, दिल्ली सरकार है आपके लिए। आज दिल्ली सरकार के अस्पतालों में 10 लाख रुपए का भी ऑपरेशन होगा ना, 10 लाख रुपए का भी इलाज होगा, सारा फ्री में होगा आपका।
आप लोगों ने ईमानदार पार्टी को वोट दिया, इसलिए आज पूरी दिल्ली नहीं, पूरा देश नहीं, पूरी दुनिया में सबसे सस्ती बिजली आज दिल्ली के लोगों को मिल रही है। 200 यूनिट से कम अगर आप बिजली इस्तेमाल करते हो, एक रुपया यूनिट आपको बिजली मिलती है। पूरी दुनिया में एक रुपया यूनिट बिजली कहीं नहीं मिलती। और हमारी सरकार बनने के पहले मेरे को याद है पंद्रह साल जब शीला दीक्षित जी थी, हर साल बिजली के रेट बढ़ा करते थे, हर साल। मैंने खुद पंद्रह दिन का अनशन किया था उन दिनों में बिजली के रेट कम कराने के लिए, वो मानी नहीं। हमारी सरकार बनने के एक साल के अंदर हम लोगों ने बिजली के रेट कम कर दिए थे। आज आप लोगों ने एक ईमानदार पार्टी को वोट दिया, अपने वोट की कीमत समझी, अपना वोट अच्छे से इस्तेमाल किया। दिल्ली की एक एक कॉलोनी के अंदर हम पानी की पाइपलाइन बिछा रहे हैं, सीवर की पाइपलाइन बिछा रहे हैं और अगले हफ्ते से पूरी दिल्ली के अंदर आपके सीसीटीवी कैमरे लगने चालू हो जाएंगे, जो भारत के इतिहास में पहली बार इतने बड़े स्तर के ऊपर डेढ़ लाख कैमरे का ऑर्डर दे दिया और इस साल बजट के अंदर डेढ़ लाख कैमरे और लगाने जा रहे हैं दोस्तों। पूरी दिल्ली में एक एक गली के अंदर पूरी दिल्ली में कैमरे लगा दिए। <coughs> लेकिन दोस्तों पिछले चार साल में केंद्र सरकार ने हमारे काम में टांग अड़ाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। आप रोज अखबारों में पढ़ते होंगे, हम दिल्ली में कोई भी काम करना चाहते हैं, हमें हर काम की परमिशन केंद्र सरकार से लेनी पड़ती है। हम दिल्ली में स्कूल बनाना चाहते हैं, हमें केंद्र सरकार से परमिशन लेनी पड़ती है। हम दिल्ली में मोहल्ला क्लिनिक बनाना चाहते हैं, हमने केंद्र सरकार से परमिशन लेनी पड़ती है। हम दिल्ली के अंदर सीसीटीवी कैमरे लगाना चाहते हैं, तीन साल तक केंद्र सरकार सीसीटीवी कैमरों के ऊपर बैठी रही। किसका नुकसान हुआ? आप लोगों का नुकसान हुआ। विकास के काम में राजनीति नहीं होनी चाहिए। तीन साल तक उन्होंने हमें परमिशन नहीं दी। फिर मैं लड़ लड़ के उनसे परमिशन लेके आया, बहुत लड़ाई करनी पड़ी। ये सीसीटीवी कैमरों की फाइल पास कराने के लिए मनीष सिसोदिया जी को एलजी हाउस के अंदर घुस के सात दिन का अनशन, सात दिन भूखे रहना पड़ा सत्येंद्र जैन और मनीष सिसोदिया जी को। बताओ सरकार कैसे चलेगी? ऐसे भूखे रह रहे के हम कब तक फाइलें क्लियर कराएंगे? हरियाणा की सरकार को अपनी परमिशन नहीं लेनी पड़ती केंद्र सरकार से। पंजाब की सरकार अपने यहां स्कूल बनाना चाहे, मोहल्ला क्लिनिक बनाना चाहे, उनको केंद्र सरकार से परमिशन नहीं लेनी पड़ती। महाराष्ट्र की सरकार अगर कुछ भी करना चाहे, उनको केंद्र सरकार से कोई परमिशन नहीं लेनी पड़ती। तमिलनाडु की सरकार सीसीटीवी कैमरे लगाना चाहे, कॉलेज बनाना चाहे, यूनिवर्सिटी बनाना चाहे, सड़कें बनाना चाहे, कुछ भी करना चाहे, उनको केंद्र सरकार से परमिशन नहीं लेनी पड़ती। आपकी सरकार को परमिशन लेनी पड़ती है। क्यों भाई? हमने ऐसा क्या गुनाह कर दिया? दिल्ली वालों ने ऐसा क्या गुनाह कर दिया? कहते दिल्ली पू- कहते जी दिल्ली पूरा राज्य नहीं है, दिल्ली आधा राज्य है। दोस्तों, सत्तर साल से दिल्ली के लोगों के ऊपर अन्याय हो रहा है, सत्तर साल से। सत्तर साल से दिल्ली का जबरदस्त शोषण किया जा रहा है। सत्तर साल से दिल्ली के लोगों का अपमान किया जा रहा है। अभी जैसे मंत्री जी ने बताया, सत्येंद्र जैन जी ने बताया, आप लोग हर साल इनकम टैक्स भरते हो, डेढ़ लाख करोड़ रुपए का इनकम टैक्स आप लोग केंद्र सरकार को देते हो हर साल। दिल्ली के लोग, दिल्ली के लोग डेढ़ लाख करोड़ रुपए का इनकम टैक्स देते हैं, बदले में क्या मिलता है? 325 करोड़ रुपए। बस। हम अंग्रेजों को क्यों कोसा करते थे? हम अंग्रेजों को कोसते थे क्योंकि अंग्रेज हमारे देश से टैक्स इकट्ठा करके सारा टैक्स लंदन भेज दिया करते थे। हमारे देश पे, हमारे देश के विकास पे कुछ भी खर्च नहीं करते थे। हमारे देश से टैक्स इकट्ठा करके सारा लंदन भेज देते थे। आज दिल्ली का भी उसी तरह से शोषण हो रहा है। डेढ़ लाख करोड़ रुपए का इनकम टैक्स इकट्ठा करके केंद्र सरकार दिल्ली वालों को कुछ नहीं देती। क्या कसूर है हम लोगों का? अगर आप डेढ़ लाख करोड़ रुपए इनकम टैक्स देते हो, उसमें से कम से कम पचास परसेंट तो वापस आना चाहिए दिल्ली के अंदर। पिचहत्तर हजार करोड़ रुपए तो खर्च होने चाहिए। पिचहत्तर हजार करोड़ रुपए अगर हर साल आने लग गए, भाई साहब दिल्ली के, दिल्ली में दस सिंगापुर बना देंगे हम लोग, सिंगापुर को तो पीछे छोड़ देंगे हम लोग। जैसा भी सत्येंद्र जैन जी ने बताया, अगर आपके घर में कोई चोरी हो जाए, कोई डकैती हो जाए, भगवान ना करे किसी महिला के साथ कुछ गलत काम हो जाए, आज यहां इतनी महिलाएं बैठी हैं, मैं पूछना चाहता हूं, क्या महिलाएं अपने आप को दिल्ली में सुरक्षित समझती हैं? क्या महिलाएं अपने आप को सुरक्षित समझती हैं? आज किसी के घर में कोई लड़की सवेरे कॉलेज के लिए निकले, उनका दिल धक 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 करता रहता है जब तक बच्ची वापस नहीं आती। आज इतनी असुरक्षित हो गई है दिल्ली, छोटी छोटी छह छह महीने की बच्चियों का रेप हो रहा है। क्यों हो रहा है ये सब? आज अगर आपके साथ कुछ गलत काम हो जाए, आप पुलिस में जाते हो, पुलिस सुनती नहीं है आपकी, फिर आप किसके पास जाते हो? अपने चुने हुए विधायक के पास जाओगे, अपने चुने हुए मुख्यमंत्री के पास जाओगे, और कहां जाओगे? मुख्यमंत्री कुछ कर नहीं सकता, विधायक कुछ कर नहीं सकता, दिल्ली पुलिस उनके अंडर में नहीं आती। दिल्ली पुलिस आती है प्रधानमंत्री जी के अंडर में, सीधे प्रधानमंत्री के अंडर में।
अब प्रधानमंत्री जी से तो कोई मिल नहीं सकता। मैं ही चार साल से टाइम मांग रहा हूं मिलने का प्रधानमंत्री जी से, मेरे से ही मिलने का टाइम नहीं है प्रधानमंत्री जी के पास। आपके घर में अगर चोरी हो जाए तो आप प्रधानमंत्री जी से कैसे मिलोगे, किससे मिलोगे? मैं आपसे पूछना चाहता हूं, दिल्ली का एक रहने वाला अगर उसके साथ कुछ गलत काम हो जाए, उनके घर में भगवान ना करे किसी महिला के साथ गलत काम हो जाए, वो किसके पास जाएगा? आज दिल्ली अगर पूरा राज्य बनेगी, भाई साहब दिल्ली पुलिस सीधे दिल्ली की जनता के प्रति जवाबदेह होगी। अगर दिल्ली पुलिस आपकी नहीं सुनेगी, आप अपने विधायक के पास जाओगे, विधायक तुरंत ऑर्डर करके और एसएचओ की ट्रांसफर करा देगा, थानेदार की ट्रांसफर करा देगा। आपकी चलेगी दिल्ली के अंदर। फिर दिल्ली पुलिस को आपकी बात माननी पड़ेगी, दिल्ली पुलिस को आपकी रिपोर्ट लिखनी पड़ेगी, नहीं तो काम नहीं चलेगा। जैसा अभी सत्येंद्र जी ने बताया, आज दिल्ली में अगर किसी बच्चे के बारहवीं क्लास में नब्बे परसेंट नंबर आ जाए, पिचानवे परसेंट नंबर आ जाए, उस बच्चे का एडमिशन नहीं होता किसी कॉलेज के अंदर। क्यों नहीं होता? कई कई सालों से पूरी दिल्ली के अंदर कई कई सालों से कॉलेज ही नए नहीं बने, नई यूनिवर्सिटी नहीं बनी, जनसंख्या बढ़ती जा रही है, कॉलेज बन नहीं रहे। तो दोस्तों पिचानवे परसेंट नंबर आने के बाद भी दिल्ली के अंदर किसी बच्चे का एडमिशन नहीं होता। चार साल पहले जैसे ही हमारी सरकार बनी थी, हम लोगों ने केंद्र सरकार से दिल्ली के अंदर नई यूनिवर्सिटी और नए कॉलेज बनाने की परमिशन मांगी थी। आज तक केंद्र सरकार ने चार साल में परमिशन नहीं दी। दोस्तों अगर दिल्ली पूर्ण राज्य बनेगा तो दिल्ली के अंदर नई यूनिवर्सिटी खोली जाएंगी, नए कॉलेज खोले जाएंगे और साठ परसेंट, पचास परसेंट नंबर आने वाले बच्चों को भी कॉलेज के अंदर एडमिशन मिलेगा। इस तरह की ढेर सारी चीजें हैं। पूर्ण राज्य बनने से दिल्ली के लोगों को किस तरह से न्याय मिलेगा और बहुत तेजी से दिल्ली का विकास होगा। अभी तक बीस साल से BJP और कांग्रेस वाले हर चुनाव के पहले ये वादा करते हैं कि हम दिल्ली को पूर्ण राज्य बनाएंगे, लेकिन अभी तक दोनों पार्टियों में से किसी ने नहीं बनाया। इस बार लोकसभा चुनाव में आप सब लोग मिलके आम आदमी पार्टी को वोट देना, सातों लोकसभा में आम आदमी पार्टी को जिताना। सातों अगर एमपी आम आदमी पार्टी के बन गए, मेरा दिल कहता है दो साल के अंदर हम दिल्ली को पूर्ण राज्य बना देंगे। बहुत बहुत शुक्रिया।